हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel EXAM TRACKER में। आज हम इस Video में मोदी मंत्रिमंडल 2023 से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी को देखेंगे। पूरा मंत्रिमंडल इस Video में कवर किया गया है, साथ में क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेंगे उसको भी हम लोग देखते चलेंगे, इसलिए पूरा Video आपको ध्यान से देखना है। मैं आपसे इतना जरूर कहूंगा कि अगर आपने पूरा Video देख लिया तो केंद्रीय मंत्रिमंडल से क्वेश्चन चाहे जैसा भी एग्जाम में पूछा जाए आपको इस Video से बाहर नहीं जाने वाला है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हुए हम लोग आज का Video स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। द्रौपदी मुर्मू जो है भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है और यह पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति भी बनी है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। आपको इमेज में जो दिख रही हैं वही है द्रौपदी मुर्मू। तो यहाँ आया है राष्ट्रपति, तो आइए इनसे रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हम लोग देख लेते हैं। यह भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बनी है, इसको आपको याद रखना है। भारत की यह दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी है। तो पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। इनका संबंध जो है संथाल जनजाति से है, इसको आपको याद रखना है। ये शब्द आपको याद रखना है, यह इनका संबंध जो है संथाल जनजाति से है। यह भारत की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति बनी है। इनसे पहले जो रिकॉर्ड था सबसे कम उम्र में राष्ट्रपति बनेगा वह था डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी के पास, लेकिन उनसे भी कम उम्र में यह राष्ट्रपति बन गई हैं। तो स्वतंत्र भारत में जन्म लेने वाली यह पहली राष्ट्रपति भी हैं, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद यह चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का स्थान ली है। इनका संबंध जो है उड़ीसा राज्य से है। यह झारखंड की पहली महिला राज्यपाल बनी थी, ठीक है, 2015 में, ये भी आपको याद रखना है। यह झारखंड राज्य की पहली महिला राज्यपाल भी है। उसके बाद भारत के बारे में जो है, भारत के राष्ट्रपति के बारे में आर्टिकल 52 में बताया गया है, ये आपको याद रखना है। 52 में, आर्टिकल 52 में राष्ट्रपति का वर्णन है और राष्ट्रपति का जो वेतन होता है वह 5 लाख पर मंथ होता है। तो इतनी पॉइंट्स आपको राष्ट्रपति के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, भारत के नए उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो भारत के नए उपराष्ट्रपति बने हैं जगदीप धनखड़। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, जगदीप धनखड़। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है जगदीप धनखड़ और यह भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं। तो आइए इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो जगदीप धनखड़ जो हैं चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं भारत के और तेरहवें उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का स्थान लिए हैं। इनसे पहले यानी कि इस पद से पहले ये जो है पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे। इनका संबंध जो राजस्थान राज्य से है। उपराष्ट्रपति के बारे में आर्टिकल 63 में बताया गया है, हमारे संविधान के आर्टिकल 63 में उपराष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं, ये आपको याद रखना है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जामों में कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है, तो यह उपराष्ट्रपति ही होते हैं। उपराष्ट्रपति का जो वेतन होता है वो 4 लाख पर मंथ होता है। तो इतने पॉइंट्स आपको उपराष्ट्रपति के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश यानी C J I chief justice of India कौन बने हैं? तो भारत के पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ जो है पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं भारत के सर्वोच्च न्यायालय के। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। आपको इमेज में जो दिख रहे हैं वही है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। तो आइए इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। तो ये जो है भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। इन्होंने उनचासवें मुख्य न्यायाधीश उदय उमेश ललित का स्थान लिया है। इनसे पहले यानी कि इससे पहले यह इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। आपको ये बात जरूर याद रखना है, यह इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके हैं। भारत के सबसे लंबे समय तक कार्यकाल करने वाले, ये याद रखिएगा, भारत के सबसे लंबे समय तक कार्य करने वाले जो मुख्य न्यायाधीश थे यशवंत विष्णु चंद्रचूड़, इनके पिता थे। यानी कि इनके पिता भी जो है भारत के मुख्य न्यायाधीश थे और उनका जो कार्यकाल था मुख्य न्यायाधीश का, अब तक के इतिहास में भारत के सबसे लंबा कार्यकाल था। जो मुख्य न्यायाधीश हैं इनके बारे में आर्टिकल 124 के क्लॉज ए में बताया गया है। याद रखिएगा, 124 में आर्टिकल के क्लॉज ए में मुख्य न्यायाधीश के बारे में वर्णन किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का जो वेतन होता है दो लाख अस्सी हजार पर मंथ होता है। इतने पॉइंट्स आपको मुख्य न्यायाधीश से रिलेटेड याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत के रक्षा मंत्री कौन है? तो भारत के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है राजनाथ सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत के वित्त एवं कारपोरेट मामलों के मंत्री कौन है? तो भारत के वित्त एवं कारपोरेट मामलों के मंत्री हैं निर्मला सीतारमण। आपको जो इमेज में दिख रही हैं वही है निर्मला सीतारमण। इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है कि पूछा जाए अगर आपसे कि भारत की पूर्णकालिक पहली महिला वित्त मंत्री कौन है, तो वह निर्मला सीतारमण ही है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत के अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री कौन बनी है? तो अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री हैं स्मृति जुबीन ईरानी, इनको अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत की महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? तो महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं स्मृति जुबीन ईरानी, इनको अल्पसंख्यक मामलों का अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है। इतना आपको याद रखना है, आपको इमेज में दिख रही होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, भारत के कानून और न्याय मंत्री कौन है? तो भारत के कानून एवं न्याय मंत्री हैं यह किरण रिजिजू। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है किरण रिजिजू, यह भारत के वर्तमान में कानून एवं न्याय मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, तो भारत के वर्तमान में विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत के सूचना प्रसारण और युवा कार्य एवं खेल मंत्री कौन है? तो सूचना प्रसारण मंत्री, युवा कार्य मंत्री और खेल मंत्री यह है अनुराग सिंह ठाकुर। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आपको इमेज में अनुराग सिंह ठाकुर दिख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत के जल शक्ति मंत्री कौन है? तो गजेंद्र सिंह शेखावत। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा, गजेंद्र सिंह शेखावत वर्तमान में जो है जल शक्ति मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारत के नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? तो नागरिक उड्डयन मंत्री यह है ज्योतिरादित्य सिंधिया। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है भारत के नए नागरिक उड्डयन मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए इस्पात मंत्री कौन है? तो ज्योतिरादित्य सिंधिया ही हैं, इनको अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है इस्पात मंत्रालय का। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, आपको इमेज में दिख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, वर्तमान में भारत के भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उद्यम मंत्री कौन है? तो भारी उद्योग मंत्री पूछा जाए या सार्वजनिक उद्यम मंत्री पूछा जाए, यह है महेंद्र नाथ पांडे। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं यही है महेंद्र नाथ पांडे और यही जो है भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उद्यम मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत के विद्युत एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री, विद्युत मंत्री या नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री पूछा जाए तो है आपके राजकुमार सिंह। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, राजकुमार सिंह। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है राजकुमार सिंह, या विद्युत मंत्री और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? तो कृषि मंत्री या किसान कल्याण मंत्री पूछा जाए तो है नरेंद्र सिंह तोमर। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है नरेंद्र सिंह तोमर, यह भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री हैं वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भारत के वर्तमान में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, रसायन एवं उर्वरक मंत्री कौन है? यानी कि स्वास्थ्य मंत्री या परिवार कल्याण मंत्री पूछा जाए या रसायन एवं उर्वरक मंत्री, तो यह है मनसुख एम मंडाविया। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मनसुख एम मंडाविया। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं यही है मनसुख एम मंडाविया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट्टीन है, भारत के संसदीय कार्य मंत्री, कोयला एवं खनन मंत्री कौन है? तो कार्य यानी संसदीय कार्य मंत्री पूछा जाए या कोयला मंत्री या खनन मंत्री पूछा जाए तो है आपके प्रहलाद जोशी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, प्रहलाद जोशी। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं यही है प्रहलाद जोशी और यही है संसदीय कार्य मंत्री या कोयला मंत्री। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारत के गृह एवं सहकारिता मंत्री कौन है? तो यह है अमित शाह। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, अमित शाह जो है भारत के गृह एवं सहकारिता मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री, उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री, कपड़ा मंत्री, यह है पीयूष गोयल। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, पीयूष गोयल। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है पीयूष गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो भारत के नए जो मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं वो है राजीव कुमार। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं यही है राजीव कुमार। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, राजीव कुमार भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं, ये पच्चीसवें नंबर के हैं। तो आइए इनसे रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको देख लेते हैं।
तो राजीव कुमार जो है भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। यह 24वें मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील सुशील चंद्र का स्थान लिए हैं। मुख्य चुनाव आयोग जो होता है के बारे में आर्टिकल 324 से 329 तक बताया गया है। याद रखिएगा, चुनाव आयोग के बारे में जो है कि आर्टिकल 324 से 329 तक बताया गया है। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। मुख्य चुनाव आयुक्त का वेतन जो होता है 2.5 लाख पर मंथ होता है, 2,50,000 पर मंथ। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त जो है एक आईएएस रैंक का अधिकारी होता है और मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल 6 वर्ष या 65 वर्ष। या कहने का मतलब यह है नियुक्ति होने के बाद या तो 6 वर्ष पूरा हो जाए तब भी वो रिटायर होंगे, या अगर 65 वर्ष आयु हो जाती है तब भी वह रिटायर हो जाएंगे। तो इतनी बातें आपको मुख्य चुनाव आयुक्त से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 22 है, भारत के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री कौन बने हैं? तो भारत के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं वीरेंद्र कुमार। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है वीरेंद्र कुमार। यह जो है कि भारत के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत के रेल संचार एवं इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन बने हैं? रेल मंत्री, संचार मंत्री या इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री बने हैं? वो बने हैं अश्विनी वैष्णव। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अश्विनी वैष्णव। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 24 है, भारत के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री, श्रम एवं रोजगार मंत्री। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री, श्रम एवं रोजगार मंत्री, यह है आपके भूपेंद्र यादव। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, भूपेंद्र यादव। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है भूपेंद्र यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25 है, भारत के सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री कौन है? तो भारत के सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं नितिन जयराम गडकरी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं यही है नितिन जयराम गडकरी और यही सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 26 है, भारत के शिक्षा, कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री कौन बने हैं? तो भारत के शिक्षा मंत्री, कौशल विकास मंत्री या उद्यमिता मंत्री बने हैं धर्मेंद्र प्रधान। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा, धर्मेंद्र प्रधान जो है भारत के शिक्षा, कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री हैं। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है धर्मेंद्र प्रधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 27 है, भारत के सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री कौन बने हैं? तो भारत के सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री हैं नारायण राणे। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, नारायण राणे। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है नारायण राणे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28 है, भारत के पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस आवास एवं शहरी मंत्री। पेट्रोलियम मंत्री या प्राकृतिक गैस मंत्री या आवास एवं शहरी मंत्री, यह है हरदीप सिंह पुरी। जो आपको इमेज में दिख रहे हैं यही है हरदीप सिंह पुरी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29 है, भारत के संस्कृति, पर्यटन, पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री, यानी संस्कृति मंत्री, पर्यटन मंत्री या पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री कौन है? तो यह है जी किशन रेड्डी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। जी किशन रेड्डी जो है भारत के संस्कृति मंत्री, पर्यटन एवं पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, भारत के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री कौन है? तो भारत के जो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हैं वह है पशुपति पारस, पशुपति कुमार पारस। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा, पशुपति कुमार पारस। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है पशुपति कुमार पारस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, भारत के बंदरगाह, जहाजरानी, जलमार्ग और आयुष मंत्री कौन है? तो भारत के बंदरगाह, जहाजरानी, जलमार्ग एवं आयुष मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, सर्बानंद सोनोवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, भारत के ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री कौन है? तो ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री हैं वो है गिरिराज सिंह। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, गिरिराज सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के जनजातीय मामलों के मंत्री कौन है? तो भारत के जनजातीय मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अर्जुन मुंडा। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है अर्जुन मुंडा और यही है जनजातीय मामलों के मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के डेयरी, पशुपालन और मत्स्य पालन मंत्री कौन है? यानी कि डेयरी मंत्री, पशुपालन एवं मत्स्य पालन मंत्री हैं आपके पुरुषोत्तम रूपाला। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पुरुषोत्तम रूपाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए भारत के नए chief of defence staff CDS कौन बने हैं? तो भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं अनिल चौहान। यह दूसरे नंबर के हैं, ठीक है। पहले जो सीडीएस थे वह थे जनरल बिपिन रावत। इनका तमिलनाडु में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गया, जिसके बाद इनको दूसरा नए सीडीएस के रूप में नियुक्त किया गया है अनिल चौहान को। आपको जो इमेज में दिख रहे हैं वही है अनिल चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री पंद्रहवें प्रधानमंत्री, परमाणु ऊर्जा मंत्री, अंतरिक्ष विभाग, कार्मिक, जन शिकायत एवं पेंशन मंत्री। इतनी बातें आपको याद रखना है। प्रधानमंत्री से रिलेटेड काफी क्वेश्चन है। परमाणु ऊर्जा मंत्रालय इनके पास है, अंतरिक्ष विभाग है, कार्मिक, जन शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय है। तो यह है नरेंद्र मोदी। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। याद रखिए, एग्जाम में पूछा जा चुका है परमाणु ऊर्जा मंत्री कौन है, तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो, जिसमें हम लोग टोटल केंद्रीय मंत्रिमंडल को कवर किए हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा है प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। साथ में इसी तरह के इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो पाने के लिए EXAM TRACKER चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। साथ में दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हम लोग वीकली करंट अफेयर बहुत ही बेहतरीन लेवल का पढ़ाते हैं। अगर आपने वह Video अभी तक नहीं दिया देखे हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप वह Video देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे फिर नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद।